मेवल शेत्र के खेडी में चल रहे श्री आदिनाद जिन 25 कल्यानक प्रतिष्ठा में आचार्य सुनिल सागर महराज ससंग और उपाध्याय दयारिशी महराज के सानेध्य में मुख्य प्रतिष्ठाचार्य दिनेश जुसावंत प्रतिष्ठाचार्य विनजैन के निर्देशन में केवल ज्यान कल्यानक मनाया गया प्रातह मुनी आधिनाद जब आहार चरिया को निकले तो चारो तरफ हे स्वामी नमोस्तु नमोस्तु की स्वर गुंजाय मान हो गए प्रथम आहार, प्रदाता, तेचपाल, जमनाबाई, भिंडरिया के चोखे में पटगाहन पश्चात, आचार्य सुनल सागर महराज की निर्देशन में महामुनिराज आधिनाद की आहार चरिया समपन हुई धर में सभा को संबोधित करते हुए आचारी सुनिल सागर महराज ने कहा कि मानव जीवन दुरलब है भगवान की भक्ति निर्बल भावों से करनी चाहिए तभी भक्ति का फल मिलता है श्रावक को पाप कर्म नाश करने के लिए प्रतिदिन भगवान की भक्ति गुरू की अर्य अराधरा शास्त्र स्वाध्याय और दान करना चाहिए प्रवक्ता अनिल स्वर्णिकार ने बताया कि दोपहर में आचारी श्री द्वारा केवल ग्यान संसकार विधी पश्चाद भगवान आधिनात का दिव्य समवश्रन लगा समवश्रन पटका उद्घाजन मीठालाल चुनिलाल सलाडिया जैन चारगदिया परिवार निकिया समवश्रन से आचारी सुनिल सागर महराज की उंकार के साथ देव्यध्वनी, देशना, खिरी, समवश्रन से आचारी श्री ने श्रावक श्राविकाओं के विबिन धार्मिक प्रशनु का आगम सम्मत शंका समाधान किया धर्मसभा में आचारिश्री का पाद प्रक्षालन महावीर चंपालाल के लावत ने किया